Hello friends, welcome back to my YouTube channel. चलिए हमने जो लास्ट वीडियो में डोजी कॉन्सेप्ट को देखा था कि डोजी को हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं, तो हम अब बैक टेस्टिंग करेंगे। जैसे कि हमने डिसाइड किया कि हम हंड्रेड ट्रेड्स लेने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सो इसमें देखते हैं कि कहाँ तक कितना हम इसमें टेस्ट कर पाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम जील से शुरू करते हैं। आ, थोड़ा टाइम बचाने के लिए मैंने एरो से मार्क कर लिया है ताकि हम जल्दी से बैक टेस्ट कर पाएँ। तो शुरू करते हैं जनवरी 2021 से। ये वन डे के टाइम फ्रेम पे हम टेस्ट कर रहे हैं, रिप्ले मोड में करेंगे। जनवरी 2021 हमने यहाँ पे लगा दिया। ओके, अब हमें नहीं पता कि आ, आगे क्या होने वाला है। हम सिर्फ ये एरो जो मैंने लगाया है ताकि हम सिर्फ डोजी आइडेंटिफाई कर सकें, ठीक है। तो चलिए रिप्ले मोड में हम देखते हैं और फिर रुकेंगे और फिर इसको समझेंगे। ओके, सो पहला यहाँ पे डोजी ऑकर किया। यहाँ पे ये डोजी अगर आप देखें, क्या इसके बाद हमें ट्रेड लेना चाहिए? तो हम एक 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 डोजी के ऊपर डिस्कस करके फिर आगे बढ़ेंगे। तो अगर आप यहाँ पे देखें, <clears throat> मैं ज़रा यहाँ पे इसको हाईलाइट कर देता हूँ ताकि हमें समझने में आसानी होगी। ट्रेंड अप है, ठीक है, अप ट्रेंड में जा रहा है, वेरी गुड। हमारा जब अप ट्रेंड में होता है तो हमारा बेसिक प्लान क्या होता है कि हम जब इसका लो ब्रेक करे तो हम इसमें एंट्री लेंगे, इसके लो ब्रेक करे तो हम इसकी एंट्री लेंगे। बट नेक्स्ट क्या हुआ, ये लो ब्रेक नहीं किया, ठीक है, उसके बाद ये आगे चला गया। तो अब आप देखिए कंटिन्यूएशन में गया और फिर अगला अगला डोजी फिर से बना है जिसको मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया है, तो हम इसको भी हाईलाइट करते हैं। अब इस डोजी और इस डोजी, ये तो हमारा नल एंड वॉइड हो गया, हमें नहीं मिला ट्रेड। अब इस डोजी के अंदर देखिए क्या बन रहा है, एक और अंदर इनसाइड कैंडल बन गया, अगले दिन भी डोजी बन गया, ठीक है। ये डोजी कहाँ फॉर्मेशन हुआ है इसको समझिए। <clears throat> ये देखिए डबल टॉप के आसपास बना है क्योंकि मार्केट इसी पॉइंट पे रिजेक्शन दिया था, यहाँ से मार्केट नीचे आया था, ठीक है। अगेन जब यहाँ पे जा रहा है तो एक पुल बैक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये नीचे जाना चाहिए, ठीक है। इन एडिशन और क्या क्या चीज़ें हैं जो हमें कंफर्म कर रही है कि ये नीचे जाएगा। अगर आप इस कैंडल को देखें ध्यान से, इस कैंडल को, ये जो ग्रीन कैंडल बना है, इसके बाद ये जो रेड कैंडल बना है बहुत ही बड़े मारूबोजी कैंडल बना है, जो कहीं ना कहीं इंडिकेट कर रहा है कि अब यहाँ से सेलिंग प्रेशर, यहाँ पे सेलर्स बैठे हुए हैं और ये सेलिंग प्रेशर की तरफ आ सकता है, ठीक है। हम बाय की तरफ नहीं जाएंगे क्योंकि ऑलरेडी अप ट्रेंड में था, ठीक है। एक pull back, second double top बनाया इसने, अब नीचे जाना चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब हम देखते हैं इसके साथ क्या हुआ आगे। देखिए हमारा यहाँ पे लो ब्रेक कर गया, हमने एंट्री लिया, ठीक है। एंट्री लेने के बाद ये देखिए नीचे गया, ठीक है। सो यहाँ पे हमें एक ठीक ठाक प्रॉफिट मिल गया। चलिए आगे देखते हैं, अगेन हम वेट करेंगे डोजी कैंडल का। देखिए हर डोजी कैंडल के फॉर्मेशन के बाद आपको उसको रीड करना है। अब जैसे अब नेक्स्ट कैंडल ये आया, इसके बाद क्या हुआ, ये इसने सारे कैंडल्स को ब्रेक करके गया है, तो हमें एकदम से कूदना नहीं है, हमें देखना है कि इसके बाद क्या हुआ। सो हम फॉलो अप कैंडल देखेंगे। देखिए इसके बाद अब आप समझिए ये फॉल हुआ है, तो उस फॉल से पहले का रीजन समझिए कि क्या क्या हुआ। चलिए जब जो हो जो हो जा रहा है मैं उसको डिलीट भी करते रहा हूँ ताकि हमें ठीक है। अब हम इस कैंड इस डोजी को समझते हैं कि इसमें क्या हुआ। देखिए जितना आप समझिएगा चार्ट को उतना ही अच्छे से आप ट्रेड कर पाएंगे। एक कोई स्पेसिफिक इसमें क्या बोलते हैं कि स्ट्रेटजी नहीं होती है, आपको चार्ट्स को रीड करना आना चाहिए, समझना चाहिए कि वहाँ पे हो क्या रहा है। तो हम यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या चल रहा है, ये डोजी बना, ठीक है, ये हमारे लिए हाईलाइटेड था। इस पॉइंट पे आने के बाद क्या हुआ, देखिए मार्केट यहाँ साइडवेज रहा, काफ़ी दिनों तक मार्केट यहाँ पे साइडवेज रहा है, ठीक है। अगर आप देखें ये एक पुल बैक गया। अब ये जो बना है इस कैंडल को अगर ध्यान से देखेंगे ये काफ़ी अप ट्रेंड के बाद रिजेक्शन आ रहा है, ठीक है। उससे पहले ये डोजी बन चुका है, तो कहीं ना कहीं <coughs> एक तरीके से ये रिजेक्शन के लिए तैयार है। और आप देखिए इसके लो ब्रेक होते एक अच्छा टारगेट हमें मिला यहाँ पे विद इन सेम डे, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं, जब आपको ये ऐसा डोजी फॉर्मेशन हो तो आपको अलर्ट मोड पे आना है, अलर्ट रहना है, उसके अगले एक दो तीन दिन में क्या हो रहा है और ये जो डोजी बना है वो कहाँ बना है, ये ज़रूर आपको रीड करना है। तो जब ये चीज़ आप रीड करने लगेंगे तो आपको ये आसान लगेगा इस पर ट्रेड करना, ठीक है। तो ये देखिए एक अच्छा सा फॉर्मेशन यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और हमारा एक अच्छा टारगेट मिला, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं और क्या हुआ, टेस्ट करते जा रहे हैं हम।
यहाँ पे एक डोजी बना है, ठीक है, बट ये बहुत छोटा डोजी बना है। अगर देखें यहाँ पे इसके पुल बैक के बाद देखिए, अब इस कैंडल को समझिए, यहाँ आया, इस जगह पे कंटिन्यूअस सपोर्ट है। सपोर्ट कैसे हम ड्रॉ करते हैं, देखिए थोड़ा सा हम इसके अंदर ऐड ऑन भी करते जा रहे हैं, बिकॉज एक चीज़ को आप लेके मत चलिए, कुछ कुछ चीज़ें समझने की कोशिश भी कीजिए। इस जगह पे अगर आप ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे मार्केट आया, रुका है, रुका है, रुका है, रुका है, रुका है, रुका है, कंटिन्यूस इस लेवल को होल्ड कर रहा है, ठीक है। यहाँ इसीलिए एक रिजेक्शन आया, यहाँ पे रिजेक्शन आने के बाद अगेन व्हाट हैपेंड, अगले दिन फिर ये बड़ा सा रिजेक्शन आ रहा है ऊपर से, मतलब कोशिश किया मार्केट ने ऊपर जाने का, लेकिन ये इसको होल्ड नहीं कर पा रहे। फिर यहाँ पे डोजी चल रहा है, तो अगर ये ब्रेक करता है तो हमें एक अच्छा मूव मिलेगा। तो देखिए ये डोजी था, हमने इसको होल्ड किया, अगले दिन इसने एक रेड कैंडल बनाया, तो हम एक ट्रेड यहाँ पे इनिशिएट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। हमने यहाँ पे एक सेल साइड में ट्रेड, सेल साइड में, याद रहे सेल साइड में ट्रेड लेंगे, हमें बाय साइड में नहीं जाना। तो हमने यहाँ पे एक ट्रेड इनिशिएट किया और देखते हैं क्या होता है इसके बाद। ओके, देखिए यहाँ से हमने ट्रेड लिया, यहाँ तक वन इस टू टू एकदम दिख रहा है आपको, यहाँ पे देखो दिखेगा, इस जगह से अगर आप देखो यहाँ पे इस जगह से लेकर के इस जगह तक का फॉल आपको मिला है, मार्केट ने यहाँ एक फॉल दिया है, ठीक है। तो ये हमारा टारगेट अचीव करता है। देखिए समझना ज़रूरी है कि जब ये फॉर्मेशन कहाँ हो रहा है, क्योंकि फॉर्मेशन हर जगह होगा तो आपको नहीं ट्रेड करना। जैसे ये है, इसको ट्रेड करना बेकार है। क्यों बेकार है? <clears throat> क्यों बेकार है? क्योंकि अगर आप देखेंगे इसमें क्या हो रहा है, यहाँ से जरा हम, क्योंकि मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा हमें टाइम लग रहा है, बट स्टिल हमें पता होना चाहिए कि ट्रेड कब करें और कब ना करें। तो देखिए इस जगह पे अगर ये फॉर्मेशन हो रहा है तो क्या हुआ, यहाँ से ऑलरेडी मार्केट फॉल कर चुका है, एक पुल बैक लिया, फिर फॉल किया, फिर पुल बैक लिया, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये मोमेंटम जो था वो निकल चुका है। अब इसमें और ज़्यादा ट्रेड करने का कोई मतलब नहीं है, तो इसलिए हम इसको इग्नोर करेंगे। और दूसरा ये बहुत छोटा सा डोजी कैंडल भी बन रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, हम और भी कैंडल पैटर्न्स पे डिस्कस करेंगे, बट फिलहाल हम सिर्फ डोजी को टेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। सो चलिए यहाँ अभी और कुछ, एक छोटा सा डोजी बना है, ठीक है, यहाँ कंसोलिडेशन के बाद बना है, हम चाहें तो ले ले, बट ये बहुत छोटा है तो ये प्रॉपर कॉन्फर्मेशन नहीं दे रहा है, ठीक है। तो हम इसमें नहीं ट्रेड लेंगे, हम वेट करेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, थोड़ा फास्ट चलते हैं।
ओके, एक यहाँ पे डोजी बन रहा है, ठीक है, डोजी बना है यहाँ पे, बट देखिए क्या ये इस एक कैंडल को बड़े ध्यान से देखिए, हमें इसको ट्रेड क्यों नहीं करना चाहिए। देखिए नहीं करना आपको आना चाहिए, जितना ज़्यादा आप नहीं करेंगे, रिजेक्ट करेंगे, उतना ही अच्छा है। इसको देखिए, इस एक रेड कैंडल को देखिए, इसके बॉडी को देखिए, इसकी मैं बात कर रहा हूँ, इस रेड कैंडल की। तो क्या हुआ इसके अंदर ये सारे कैंडल, मतलब ये बहुत बड़ा कंसोलिडेशन हुआ है, ठीक है। तो जब कहीं एक स्टॉक बहुत लंबे टाइम तक होल्ड करता है तो उसका ब्रेकअप या ब्रेकडाउन बहुत ही स्ट्रांग होता है। तो अगर यहाँ हम सेल साइड में जाएं, एक तो हमें सेल ट्रेड मिला ही नहीं है क्योंकि इसका लो भी ब्रेक नहीं हो रहा है, ठीक है, इसका भी लो ब्रेक नहीं हो रहा। बट अगर हम यहाँ जाएं तो वो भी हमारे लिए रिस्की हो जाएगा क्योंकि ये बहुत कंसोलिडेशन के बाद ये डोजी बना है, ठीक है। सो हमने यहाँ और यहाँ रिजेक्ट किया, अब यहाँ पे बन रहा है डोजी, ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक डबल टॉप बना हुआ है, तो हमें इस तक का वेट करना चाहिए एटलीस्ट, ठीक है, इस लेवल तक का वेट करना चाहिए। मैंने कहा कि वेट करना आप अगर सीख गए तो आप इसमें आसानी से प्रॉफिट बना पाएंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं, देखिए अब आप समझिए क्यों हमने यहाँ पे वेट करने का क्या फ़ायदा हमें मिला। यहाँ हमने ट्रेड नहीं लिया क्योंकि यहाँ पे इस लेवल पे मार्केट कब आया था, 4 मार्च 2021 को, और ये इस लेवल को टच दोबारा उसने किया जून में, ठीक है, ठीक 2 महीने बाद। अब ये जो लेवल था ये बहुत अच्छा लेवल था क्योंकि जब भी मैं हर बारी शुरू से आप पहला वीडियो भी देखेंगे उसमें भी मैंने यही चीज़ एक्सप्लेन किया है। तो आप मार्केट को रीड करना ज़रूर सीखिए, जब तक आप रीड नहीं करेंगे सही से आप यहाँ पे पैसा नहीं बना सकते। ओके, सो आप देखिए इस जगह पे मार्केट जब यहाँ पे आया तो क्या हुआ, यहाँ से गया नीचे फॉल किया, अगर डब्लू पैटर्न बना रहा है और ये यहाँ पे आया, तो जब इस जगह पे <clears throat> आया मार्केट तो डेफिनेटली एक पुल बैक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, 90% केसेस में होता है। तो ये पुल, ये जब आया यहाँ पे, उसके बाद देखिए ध्यान से एक छोटा सा डोजी बना है, ये जो कैंडल देख रहे हैं आप, अगले दिन एक डोजी बना है, ये हमारे लिए एक बहुत अच्छा कंफर्मेशन था। तो यहाँ हम ट्रेड ले सकते थे, कहाँ, डाउन, डाउन साइड की तरफ, किधर, डाउन साइड की तरफ। स्टॉप लॉस हम यहाँ ना रख करके यहाँ रखेंगे, क्यों, क्योंकि ये हाईएस्ट, नियरेस्ट हाईएस्ट स्विंग बना हुआ है, ठीक है। <clears throat> सो आप देखिए वन इस टू टू बड़े ही आराम से आपको यहाँ पे एक टारगेट विद इन 2 डेज मिला है। तो ये हाई प्रोबेबल ट्रेड्स है, तो आपको ये हाई प्रोबेबल ट्रेड्स ढूंढने पड़ेंगे।
अब आप कहेंगे कि ये रोज़ नहीं बनते हैं, हाँ रोज़ नहीं बनते, बट क्योंकि आपके पास 200-250 स्टॉक्स हैं, आप उनको देख सकते हो और उसके हिसाब से, और ये तो पोजिशनल है, अगर आप इंट्राडे में जाओगे तो 100% आपको ऐसे सेटअप्स बड़े आसानी से मिलेंगे, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि आप ट्रेड कैसे करते हो। तो हमें ये रीज़न बिल्कुल लॉजिकल है ट्रेड लेने का, ठीक है। और देखिए हमें प्रॉफिट भी मिला। चलिए आगे देखते हैं, बीच में एक यहाँ पे मिला है हमें डोजी, ठीक है, पर हम इसको ट्रेड नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये कंसोलिडेशन पॉइंट पे और बहुत छोटा है तो हमें इसको इग्नोर कर देंगे। उसके बाद हमें और कहीं कुछ मिल रहा है नहीं मिल, जब हमें ट्रेड नहीं मिलेगा हम नहीं ट्रेड लेंगे, सिंपल लॉजिक, जब हमें ट्रेड नहीं मिलेगा हम नहीं लेंगे। ओके चलिए आगे देखते हैं। कैंडल्स को आपको रीड करने आ, सीखना ही पड़ेगा, तभी आप जाके मार्केट को अच्छे से समझ पाएंगे। इसके बाद आपको डेटा आएगा। चलिए अभी देखिए, यहाँ देखिए बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। अभी यहाँ पे कोई ना कोई न्यूज़ रहा होगा जिसके वजह से एक बहुत बड़ा जंप आया, तो ये चीज़ बहुत अच्छा है, यहाँ पे आपको सीखने के लिए बहुत कुछ है। जब कभी 90 डिग्री पे आता है कोई भी चीज़ अप ट्रेंड में, तो वो बहुत जल्दी गिरने वाला होता है फॉर श्योर, ठीक है। और ये फॉर्मेशन कोई ना कोई न्यूज़ की वजह से ही होती है। तो देखिए आप यहाँ पे जब जिसने यहाँ पे लिया, नेक्स्ट डे एक बहुत बड़ा रिजेक्शन आया, मार्केट यहाँ तक गया, एक रिजेक्शन है, बट क्या हम इसमें ट्रेड ले लें? नहीं। क्यों? क्योंकि इतना बड़ा स्टॉप लॉस लेने का कोई मतलब नहीं है, तो हमें थोड़ा वेट करना चाहिए। और वैसे भी ये डोजी नहीं है, ठीक है। चल तो हम आगे देखते हैं हुआ क्या इसके बाद। ओके, अब फिर से मार्केट ने जंप लिया अगेन। नाउ जब दो बार जंप ले ले, अगर आप देखें यहाँ पे तो काफ़ी काफ़ी ऊपर तक गया है, ठीक है। आ, हम अगले सेशन में ये भी फिबोनाची को यूज़ कैसे करते हैं वो भी देखेंगे, बट फिलहाल नहीं देखेंगे। हम देखते हैं तो ये बहुत जंप कर चुका है। अब ये कैंडल देखिए बहुत अच्छा है ये कैंडल, ठीक है। क्यों अच्छा है? बिकॉज ये काफ़ी बड़ा रैली होने के बाद ये रिजेक्शन आ रहा है विथ गुड बॉडी बॉडी, ठीक है। तो ये ट्रेड के बाद यहाँ पे देखिए एक क्या बना है, डोजी बना है, ठीक है। सो ये हमें अब एक कंफर्मेशन दे रहा है कि एक पुल बैक जरूर आना चाहिए, ठीक है। अगर नहीं आता है तो हम स्टॉप लॉस ले लेंगे। सो ये ट्रेड हमें करना चाहिए लॉजिकली। देखिए तो मैं थोड़ा रिप्ले भी कर देता हूँ। हम यहाँ पे इस जगह पे ट्रेड ले सकते हैं इस इस कैंडल के फॉर्मेशन पे। देखिए हमें एक यहाँ अगर आपने ट्रेड लिया, एक यहाँ से पुल बैक आपको मिला, प्रॉफिट मिला आपको। कहाँ से? इस जगह से लेकर के इस जगह तक का आपको ट्रेड मिला, ठीक है। तो ऐसे ही आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कौन सा आपका डोजी सही है। चलिए आगे देखते हैं। ओके, अगेन एक और डोजी यहाँ पे फॉर्म हुआ है और अगर आप देखें तो इस लेवल से मार्केट ऑलमोस्ट यहाँ पे आ गया है, यहीं से फॉल हुआ था। तो हम यहाँ पे भी एक छोटा सा ट्रेड ले सकते हैं। छोटा सा ट्रेड क्यों? क्योंकि ये बहुत ही छोटा सा कैंडल फॉर्म हुआ है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो इसका वन इस टू टू टारगेट लेके हम यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं, ये यहाँ पे नीचे आ जाएगा। चलो और देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे इसने ब्रेक किया है, ठीक है। तो जब ब्रेक कर जाए कोई लेवल तो अब उसके बाद हमें वेट करना चाहिए और रेडी रहना चाहिए कि कहीं ना कहीं एक फॉर्मेशन अगर वैसा मिलता है कुछ तो डेफिनेटली हमें एक पुल बैक मिलेगा। तो चलिए देखते हैं हमें कब मिलता है। देखिए एक बहुत छोटा सा डोजी बना है, बट इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे, थोड़ा सा और फॉर्मेशन का वेट करेंगे। देखिए अब ये जो फॉर्मेशन हुआ डोजी, मैंने क्या कहा था कि जब ये लेवल पे आएगा, इसको समझिए कैसे इसको ट्रेड कर सकते हैं। चलिए यहाँ हमने ट्रेड तो नहीं लिया, ठीक है, बट हमने मार्क करके रखा इस लेवल को। तो देखिए यहाँ पे आने के बाद ये जो लेवल है, यहाँ मार्केट आया, टेस्ट किया, एक पुल बैक लिया और ये जो कैंडल था इसने क्लैरिटी दी कि हाँ अब यहाँ से मार्केट को रिजेक्ट किया जा रहा है, कंटिन्यूसली रिजेक्ट किया जा रहा है। तो यहाँ इसके बाद कोई भी एंट्री लेता तो देखिए एक अच्छा खासा ट्रेड आपको मिलता। कहने का मतलब जब ऐसा फॉर्मेशन किस जगह पे हो रहा है, डबल टॉप पे हो रहा है, ये चीज़ एकदम ध्यान से रखिए कि अगर ये बहुत टाइम गैप के बाद हो रहा है तो एक रिजेक्शन कंफर्म होता है। मैं ये जितने भी एग्जांपल दिए मैंने कंटिन्यूसली वही चीज़ें आपको रिपीट हो रही हैं, इसीलिए मैं बैक टेस्ट कर रहा हूँ ताकि आपको आपको क्लैरिटी मिले कि कब हमें ट्रेड लेना चाहिए। सो देखिए यहाँ पे कंटिन्यूसली यहाँ तक आया, आपका ट्रेड पॉजिटिव रहा, तो आपको मैक्सिमम ट्रेड पॉजिटिव ही मिलेंगे, ठीक है। अब इसके बाद हम ट्रेड नहीं लेंगे, हम वेट करेंगे। चलिए देखते हैं कुछ और मिलता है। देखिए यहाँ पे कंटिन्यूसली कंसोलिडेशन चल रहा है, तो यहाँ पे ट्रेड करने का कोई फ़ायदा नहीं है।
ओके, हम दूसरे कैंडल पैटर्न्स पे ट्रेड कर सकते हैं, बट अभी मैं वो डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। अभी हम सिर्फ डोजी को रीड आउट कर रहे हैं कि डोजी कैसे बनता है, ठीक है। ओके, और ये छोटे-छोटे ट्रेड्स हैं जिनको हम अवॉइड करेंगे। हमें एक अच्छा ट्रेड मिले तभी ट्रेड करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। मार्केट कंटिन्यूस फॉल में जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे एक डोजी बना, बट क्योंकि काफ़ी फॉल के बाद बना है तो हम अवॉइड करेंगे। और डोजी को हम जनरली कोशिश करेंगे अप ट्रेंड में जब हो तभी इसको ट्रेड करें, ताकि हमें एक पुल बैक मिल सके, ठीक है। डाउन ट्रेंड में हम इसलिए नहीं इसको ट्रेड करते हैं बिकॉज नहीं पता कि एक छोटा सा पुल बैक के बाद वो अगेन कहाँ तक नीचे जा सकता है, ठीक है। सो हम इसको अप ट्रेंड के लिए ही यूज़ करते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ओके, देखिए यहाँ पे इसने जंप लिया है फॉर्मेशन के बाद डोजी। सो देखते हैं कि क्या यहाँ पे कुछ है ट्रेड हमारे लिए। नहीं, कुछ भी नहीं है। चलिए देखते हैं। ओके, यहाँ पे देखिए डबल टॉप बन रहा है, ठीक है। हमें डोजी नहीं मिला है, लेकिन अब हमें अलर्ट रहना चाहिए। जब भी डबल टॉप बने और कुछ टाइम के बाद बने, ठीक है, तो हमें अलर्ट रहना चाहिए और डोजी फॉर्मेशन का वेट करना चाहिए। ओके, यहाँ पे देखिए एक डोजी फॉर्मेशन आया, ठीक है, इसी लेवल पे, बट इसका लो ब्रेक नहीं कर रहा तो हम इसमें एंट्री नहीं कर रहे हैं। अगेन यहाँ पे भी डोजी आया, ठीक है, बट ये जो चीज़ है अभी क्लैरिटी नहीं हो रही क्योंकि ग्रीन कैंडल ग्रीन कैंडल अभी रिस्पॉन्स पॉजिटिव नहीं आ रहा है, मतलब फॉल की तरफ नहीं जा रहा है, प्रॉपर स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन अभी भी ये नहीं दे रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं। ओके, अब इसको ज़रा देखिए, हमने कहा कि ट्रेड नहीं लेंगे, अलर्ट जरूर रहेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे इस डोजी के बाद के जो सिनेरियो जो है दो तीन दिन के अंदर अंदर क्या हुआ, क्योंकि हमें वेट करना है डबल टॉप के आसपास, ठीक है। ये डबल टॉप हुआ, ये फॉर्मेशन बना, ये कैंडल ने कंफर्म कर दिया इस वाले डोजी ने कि हाँ एक बार को ये नीचे जा सकता है। तो अगर आप इसको ट्रेड करते हैं इस डोजी के कंफर्मेशन के बाद, तो देखिए आपको एक अच्छा खासा टारगेट नीचे मिला।
तो कोशिश करिए आप इस चीज़ को रीड करने का कि कैसे ये चीज़ को हम ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या हुआ। ओके, अगेन एक यहाँ पे डोजी फॉर्म हुआ है। अब आप इस डोजी, डोजी को देखिए ध्यान से, हम डोजी का लो नहीं ब्रेक हुआ लेकिन ये हमारे रडार में है, हम इसके अलर्ट पे हैं। तो इसके बाद ये देखिए ये ग्रीन कैंडल बना और उसके बाद अगर आप ध्यान से देखेंगे ओपन इक्वल टू हाई है, यहाँ से फॉल करने लगा मार्केट। तो हम एक ये छोटा सा ट्रेड यहाँ पे इनिशिएट कर सकते हैं वन इस टू टू का टारगेट, और देखिए हमें मिला है ये वन इस टू टू का टारगेट, यहाँ से लेकर के यहाँ से लेकर के यहाँ तक का टारगेट हमें मिला है, ठीक है। तो जब डोजी बन जाए, वो, वो कहाँ बना है, डबल टॉप के आसपास, तो आपको ये ट्रेड मिलते जाएगा। तो ये आपको ट्रेड मिला, अगेन ये सक्सेसफुल ट्रेड था। देखिए जब तक आप प्रॉपरली समझेंगे नहीं आप ट्रेड को नहीं कर पाएंगे। हम कंटिन्यूसली टेस्ट कर रहे हैं। ओके, अगेन हमें यहाँ पे एक डोजी मिला, ठीक है। ये डोजी कब मिला, एक पुल बैक के बाद, ठीक है। तो ये जब मिल गया, हम अगर इसका लो बन रहा है, देखिए यहाँ पे प्रेशर आया इस कैंडल का और अगेन इसने रेड वाले ने कंफर्म कर दिया, तो आप यहाँ पे एक ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। देखिए आपको यहाँ से लेके यहाँ तक का टारगेट मिला कंटिन्यूसली, ठीक है। सो और देखें ये हो गया है कितना, थोड़ा सा और बचा है इसमें। ये अभी हम जील का दो साल का बैक टेस्ट कर रहे हैं। तो देखिए अभी तक ऑलमोस्ट सारे सक्सेसफुल ट्रेड है, प्रोवाइडेड आप सही जगह पे ट्रेड ले रहे हैं। हम सारे ट्रेड्स नहीं कर रहे, हम लिमिटेड ट्रेड्स कर रहे हैं जो कि प्रॉपर लेवल्स पे हैं। आई थिंक ख़त्म हो गया ये, हाँ ख़त्म हो गया, ठीक है, फिनिश हो गया। तो अभी तक आपने देखा हमने एक आ, आ, इस पे कर दिया है क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो मैं कंटिन्यूसली आई एम श्योर कि हमने आठ दस तो स्टॉक ज़रूर चेक कर लिया होगा अभी तक इतने में, आ, इस एक में। तो धीरे धीरे हम करके अगले सात आठ वीडियोस में हम इसी को टेस्ट करेंगे और हम देखेंगे कि कितना, क्योंकि जितना आप देखेंगे प्रैक्टिकली आपके दिमाग में ये चीज़ बैठेगा, फिर आप खुद भी करिए, प्लीज़ पेपर ट्रेड करिए, आप खुद से पहले टेस्ट कीजिए, जब आप कॉन्फिडेंट हो जाए तो आप बेशक ट्रेड कर सकते हैं और किसी भी टाइम फ्रेम पे कर सकते हैं। इंट्राडे के लिए पाँच से पंद्रह मिनट का यूज़ कीजिए और पोजिशनल के लिए डेली डेली टाइम फ्रेम पे यूज़ कीजिए। सो आई बिलीव कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ठीक लगे तो डेफिनेटली लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और ज़रूर शेयर कीजिए ताकि और लोगों को भी इसका फ़ायदा मिल सके, मार्केट को हर कोई रीड कर पाए, समझ पाए और तब जाके वो अपना इन्वेस्टमेंट या Trading जो भी करना है वो करे, ठीक है। So thank you so very much to all of you, see you all in the next video. Thank you, bye bye.